कि चुनाव आयोग ने पांच राजियों में चुनाव का संभावित प्लान तैयार कर लिया है 36 गड में दो और राजस्थान, MP, मिजोरम और तेलांगना में एक-एक चरण में मतदान हो सकता है चुनाव आयोग ने ये प्लान पांच राजियों के दोरे के बाद तयार किया है सूतरों के मुताबिक नवंबर में दिवाली के बाद से दिसंबर के दूसरे हफदे तक पांच राजियों में मत्तान संबन करने की योचना है वहीं पास दिसंबर के लिए 15 दिसंबर से पहले मतगणना हो सकती है मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार और दोनों चुनाव आयुक्त के मुहर के बाद चुनाव कारिक्रम को दी जाएगी अंतिम मंजूरी और फिर होगी घोशणा आज अब्जर्वर्स की बैठक के बाद लिया जाएगा अंतिम फैसला पिछली बार 2018 में चुनाव आयोग ने इन राजियों में मौझूदा विधांसभा चुनाव के लिए 6 अक्टुबर 2018 को भोशणा की थी आयोग ने नक्सिल प्रभावित इलाकों के मदे नजर 36 गड़ में दो चरणों में मतदान करवाया था पहले चरण में 12 नवंबर को 18 सीटों पर और दूसरे चरण में 20 नवंबर को 72 हलकों में वोट डाले गये थे मध्यप्रदेश, मिजोरम, राजस्थान और तेलंगना में एक चरण में ही मतदान करवाया गया था